नमस्कार, मैं बालकृष्ण मूले और आप देखना शुरू कर चुके हैं द प्राइम टॉक का स्पेशल सेगमेंट परंपरा। परंपरा में आज हमारे मेहमान हैं वरिष्ठ पत्रकार सम्मानित श्री जयदीप जी कर्णिक। जयदीप सर, आपका स्वागत है, आत्मीय अभिनंदन है Primetalk के स्पेशल शो परंपराओं के भीतर।
नमस्कार बालकृष्ण।
आप सामाजिक सरोकार को खूब जमकर जीते। यूँ कहे कि कर्णिक परिवार ही, यूँ कहे कि एक सात दशक से भी अधिक समय हो गया है Indore शहर देवी अहिल्या की नगरी में एक बड़ा मुकाम, बड़ा नाम ख्याति के साथ अर्जित कर चुका है। आज एक बार फिर अवसर आया, रंगनाथ पहलवान का नाम आया और कवि गुरु सत्तन जी ने, सत्यनारायण सत्तन जी के मुखारविंद से निकला निकला कि Indore की गेर जो है रंगनाथ पहलवान के लोटे से केसरिया रंग के रूप में बाहर निकली और आज वैभव के साथ में देवी अहिल्या की नगरी में चौर विश्व स्त्री धरोहर बनने को कैसा लगता है? इतनी बड़ी ख्याति, इतनी बड़ी वजूद, इतने बड़ा वसीयत आपके नाम हो गई।
देखिए बालकृष्ण, बहुत भावुक कर देने वाला दिन है। दादाजी के साथ बहुत मधुर स्मृतियां हैं। मेरा तो ख़ास तौर पे उनसे बहुत बहुत अधिक आत्मीय लगाव रहा। उन्होंने बहुत अधिक स्नेह दिया और रंगनाथ कर्णिक, उनका नाम रंगनाथ इसलिए पड़ा कि रंगपंचमी के दिन उनका जन्म हुआ।
जी,
तो पहले तो तिथियां ही याद रखी जाती थी, तारीखें तो याद रखें।
क्या बात, याद रखी जाती थी। बिल्कुल सही कहा
तो कोई बसंत पंचमी को जन्म गया तो बसंत, ऐसे ही वो रंग पंचमी को जन्मे तो रंगनाथ उनका नाम हुआ।
जी। रंगनाथ,
और रंगू पहलवान के नाम से वो ज़्यादा चर्चित रहे। रंगू पहलवान के नाम से उनकी ख्याति रही क्योंकि कुश्तियाँ लड़ते थे, पहलवानी करते थे, पहलवानी का उनको शौक था।
बिल्कुल सही कहा
और आज़ादी की लड़ाई में भी उन्होंने बहुत सक्रिय भागीदारी की।
जी।
मालवा क्षेत्र में आज़ादी की लड़ाई प्रजामंडल के तहत लड़ी जाती थी। प्रजामंडल के कार्यकर्ता आज़ादी के दीवाने थे और लड़ते थे।
क्या बात,
उस प्रजामंडल के वो सक्रिय सदस्य थे और उसी प्रजामंडल में स्वर्गीय बाबू लाभचंद जी छजलानी, बाबूलाल जी पाटोदी, भागवत साबू, ये पूरी टोली थी और इन्होंने आज़ादी की लड़ाई में जोर शोर से हिस्सा लिया।
क्या बात, बहुत सुंदर,
और जब देश आज़ाद हो गया तो ये सामाजिक क्षेत्र में सभी नामों से Indore परिचित है, Indore का गौरव बने ये सभी लोग और चर्चित रहे।
सक्रिय रहे
दादाजी की टोरी कॉर्नर पर साइकिल की दुकान थी और उस साइकिल की दुकान से ही शहर में उनका सामाजिक सरोकार और परिचय बहुत सारे लोगों से हुआ।
जी। क्या बात,
वो टोरी कॉर्नर जहाँ से रंगपंचमी की गेर की शुरुआत हुई, वो साइकिल की दुकान पर जो सत्तन गुरु ने कहा वो ठीक कहा, क्योंकि यही किस्से सुनकर हम बड़े हुए, दादी ने, पिताजी ने, हमारे चाचा ताऊ ने हमको यही किस्से सुनाए हैं कि उनको बहुत शौक था कि कोई अगर मान लो अच्छे सफ़ेद झक कपड़े, सुंदर कपड़े पहन के निकले तो उस पर रंग लगाना। तो होली के दिन तो होली खेली ही जाती थी, लेकिन रंग पंचमी का जो थोड़ा उत्सव शुरू हुआ वो छोटे छोटे हिस्सों में, ये शहर के मध्य क्षेत्र में, राजवाड़े के पीछे वाले क्षेत्र में शुरू हुआ और वो टोरी कॉर्नर में बैठकर लोगों पर रंग उड़ाते थे।
बिल्कुल सही कहा, खेली जाती थी। क्या बात है
तो जिस लोटे का जिक्र सत्तन गुरु ने किया उसका हमने भी सुना, केसरी रंग उनको बहुत पसंद था।
जी,
उस लोटे से लोगों पर रंग उड़ाते थे। रंग उड़ाते उड़ाते जो आसपास के मित्र थे उनके साथ मिलकर वो परंपरा बन गई कि साथ में चलकर सबको रंग लगाएं। वो रंग जुलूस की शक्ल में तब्दील हो गया। बैलगाड़ी पर पीछे पीपे रखकर घेर निकाली गई, वो घेर में तब्दील हो गई और आज चौहत्तर साल हो गए और वो Indore की विरासत बन गई बहुत बड़ी।
बिल्कुल,
छोटी शुरुआत कैसे कालजयी बन जाती है। और अब तो ये किसी की एक की परंपरा नहीं है, शहर की परंपरा है।
जिस बात का एहसास नहीं पता। शहर के उत्सव है,
शहर ने इसको जिस तरीके से अपना लिया, दो साल कोविड में केवल नहीं निकली, उसके अलावा कभी ऐसा नहीं हुआ कि रंगपंचमी गेर नहीं निकली।
आत्मसात कर लिया। बिल्कुल सही कहा,
पूरे हिंदुस्तान में होली मनती है, लेकिन रंग पंचमी और उसका उत्सव केवल Indore में मनता है, और वो भी इतने ज़बरदस्त तरीके से।
बिल्कुल।
तो अगर हमारे पुरखे हमको इतनी सुंदर परंपराएं दे गए हैं तो गर्व होता है, सुनकर अच्छा लगता है। इस परंपरा को जिन लोगों ने आगे बढ़ाया, सतत उसमें समर्पित रहे, उनका बड़ा योगदान है। जितने बाद में गेर के नए नए संस्करण आए, अब मिसाइल से गेर रंग उड़ाया जाता है, तब केसरिया लोटे से रंग उड़ाया गया।
परंपरा को जीवंत रखा, बिल्कुल बिल्कुल उड़ाया जाता था शुरुआती दिनों में। कहने के उसके साथ बैलगाड़ियाँ भी जुड़ी थी शुरुआती दौर में। क्या उस समय भी दादाजी सक्रिय हुआ करते थे?
हाँ देखिए, जब ये लोटे से रंग डाला, फिर कुछ लोग राजवाड़े तक निकल के आने लगे टोरी कॉर्नर से रंग उड़ाते हुए।
तकरीबन 200 लोग
तो सैंतालीस, अड़तालीस और उनपचास के समय ये बहुत ही अनौपचारिक सा छोटा स्वरूप था कि भाई लोगों को रंग लगाना है और किसी को यहाँ से सूखा नहीं निकलने देना है।
जी, बिल्कुल
कड़ाव भी लगने लगे कि यहाँ से कोई अगर साफ सुथरा, तो लोगों में भी ये हो गया कि टोरी कॉर्नर तरफ से मत जाना, वहाँ से रंगपंचमी के दिन निकलोगे तो बच नहीं पाओगे, रंग लगा देंगे।
बिल्कुल नहीं जाना, बस रंग लगा देंगे।
कितनी सुंदर खूबसूरत शुरुआत थी।
बिल्कुल सही कहा
फिर वो शुरुआत धीरे धीरे परंपरा की शक्ल लेने लगी। पचास के बाद विधिवत टोरी कॉर्नर की गेर निकली, जिसमें जो गिरी परिवार है, तो छोटे गिरी, बाबूलाल गिरी जी, इन लोगों ने मिलकर उस परंपरा को बाद में और अभी तक भी लगातार आगे बढ़ाया।
जी,
लेकिन जो शुरुआत की बात सतन गुरु ने, तो वो लोटा लेकर लोगों पर रंग उड़ाना उनको बहुत भाता था। और हमने भी यही किस्से बचपन से सुने हैं।
क्या
जिस स्वरूप में जिस तरीके से उसका जिक्र हुआ है तो सुनकर अच्छा लगता है, फक्र होता है। और ये भी अच्छा लगता है कि अब वो किसी किसी एक की परंपरा नहीं है, वो पूरे शहर का उत्सव है जिसको पूरा देश और दुनिया के लोग रंग पंचमी के Indore के वीडियो देखकर हैरान हो जाते हैं कि लाखों की भीड़ शहर के मध्य क्षेत्र में इतनी छोटी सी जगह में आती है, रंगों का उत्सव मनाती है, कोई भागम भाग भगदड़ नहीं होती और उस परंपरा को लोग जीते हैं।
बिल्कुल सही कहा। देवी अहिल्या की नगरी के बाशिंदों की परंपरा हो गई, बिल्कुल सही कहा जी,
और ख़ास तौर पे दो साल जो कोविड के बालकृष्ण लोगों ने देखे, जिसमें बहुत अवसाद रहा, दुख रहा, कई लोग बिछड़ भी गए, तो लोग मानसिक रूप से बिल्कुल परेशान हो चुके थे।
जीवंत कर देते, बिल्कुल सही कहा जी,
तो ये उत्सव मौका देता है। बल्कि हमको ये दो साल जो हमने महामारी के गुजारे हैं, उसने बताया है कि हिंदुस्तान के लोग इतनी सारी दुविधाओं के बीच भी अच्छे से क्यों जीते हैं, क्योंकि इस तरह की परंपराएं हैं जो हमारे संस्कार का, हमारे जीवन का हिस्सा है।
बिल्कुल सही कहा जी, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल सही कहा। और अब जिस तरह से विश्व हेरिटेज के रूप में भी इसको शामिल करने को लेकर कवायद की जा रही है, और आप भी एक ऐसे जिम्मेदार पद पे है, दिल्ली में पत्रकारिता करते हैं, ऐसी स्थिति में इसे लेकर कितना क्या करना चाहेंगे?
देखिए, मुझे बालकृष्ण लगता है कि इसमें कोई भी शक नहीं, कोई, कोई भी इस तरह का पैमाना नहीं जिसको हमारी रंगपंचमी की गेर पूरी ना करती हो।
क्या बात है, क्या बात है
रंगपंचमी की गेर को विश्व धरोहर होना ही चाहिए। Indore के लोगों के दिलों की धरोहर तो है, इस धरोहर को हम जीते हैं।
जी।
हम चाहेंगे कि उत्सव और बेहतर हो, बड़ा हो, व्यापक हो, लेकिन इसको विश्व धरोहर के रूप में संजोने के लिए जो औपचारिकताएं हैं वो प्रशासन को पूरी करनी होंगी। प्रशासन ने दो साल पहले इसकी तैयारी भी कर ली थी, लेकिन महामारी के दौरान दो ही साल का ऐसा अवरोध आया जब ये, और जब दुनिया रुक गई, हवाई जहाज़ों के पहिए थम गए, रेलगाड़ी रुक गई, कारखाने बंद हो गए, चिमनियों से धुआं निकलना बंद हो गया, क्योंकि जीवन का संकट बड़ा था।
जी, बिल्कुल सही कहा,
तो अब हमने इस परंपरा को रोका था, वरना ये कारवां, ये सिलसिला कभी रुकने वाला नहीं था, आगे भी चलेगा।
बिल्कुल सही।
अब प्रशासन को तैयारी करनी चाहिए, प्रशासन को इसके स्वरूप को भी बेहतर करना चाहिए और इसको विश्व धरोहर बनाने के लिए पूरे Indore को जोर लगाना चाहिए, वैसा ही जोर जैसे स्वच्छता में हमने Indore को नंबर वन बनाने के लिए लगाया।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा आपने। Indore के हर पहलू को साथ में अपने इंटरव्यू के माध्यम से ले लिया है, क्योंकि इस कार्यक्रम को, इस उत्सव को आपने जो जिस तरह से समर्पित किया है, भले वो गिरी परिवार का आपने नाम लेकर उनका मान बढ़ाया, शुरुआत भले कर्णिक परिवार रंगनाथ जी के हाथों से हुई, उनके लोटे से हुई, लेकिन जिस तरह एक लोटा जो है दर्जनों टैंकर में तब्दील हो गया, इस बात का एहसास आपको भी नहीं हो गया। कई छोटी-छोटी यादें हैं, दादाजी आपको सुनाया करते थे, पिताजी आपको सुनाया करते थे कि दादाजी कभी लोटे से रंग छिड़कने जाते थे और इस बात का भी खौफ होता था, डर होता था कि कहीं जिन पर हम रंग डाल रहे वो कहीं थाने ना चला जाए, खाकी के पास नहीं चला जाए, रिपोर्ट ना लिखा दे।
हाँ हाँ हाँ, ये ये किस्सा पिताजी बहुत सुनाते हैं, पिताजी से अभी भी पूछेंगे तो वो वही जो उनको कोई बड़ा सूटेड बूटेड सा व्यक्ति या कोई बहुत अच्छे साफ सुथरे कपड़ों में व्यक्ति निकले तो वो पीछे चलते थे सबके, जो जुलूस निकलता था रंग डालने के लिए सब मित्रों का इनके, वो पीछे से चुपचाप लोटा लेके उस पर डाल देते थे।
जी, जी, जी। ओके। जी।
फिर वो व्यक्ति निश्चित ही झुंझला था क्योंकि तैयार होकर किसी दूसरे कार्य के लिए निकला है, और रंगपंचमी उस वक्त ये स्वरूप नहीं ले पाई थी कि हर आदमी सोचे कि रंग डलेगा, तो वो व्यक्ति बहुत नाराज होता था, झल्लाता था।
बिल्कुल। जी, बिल्कुल सही, जी। बिल्कुल। डलेगा।
तो पीछे से पिताजी को और दूसरे जो छोटे भाई थे पिताजी के साथ के, अपने बेटों को कहते जरा देखना यार ये थाने नहीं चला जाए, देखना यार इसको समझा देना कि भाई बुरा मत मानना, रंग डाल दिया हमारे पिताजी ने।
बिल्कुल। बिल्कुल सही कहा।
तो ये भी चूहलबाजी होती थी और वो रंग तो डाल देते थे और इतने नटखट शरारती भी थे कि वो कहते थे कि यार देखना यार ये थाने जाके शिकायत नहीं कर, नहीं शिकायत का कोई अवसर नहीं आया, लेकिन उनकी चिंता ये वाजिब रहती थी कि भाई कोई ऐसा नहीं हो कि बहुत ही नाराज होकर थाने आने चला जाए।
बिल्कुल। डर भी रहता था। कभी ऐसा अवसर आया, कभी किसी ने शिकायत की? बिल्कुल।
लेकिन उनको जो लोग साफ सुथरे धुले हुए निकलते थे उनको रंग लगाने में बड़ा मजा आता था। यही किस्से हमको दादी ने सुना है, पिताजी ने सुना है, हमारे ताऊजी ने बताया कि रंग खेलने में, और उन दादी जी तो कहती थी कि इतने कपड़े बदल जाते थे और इतनी कपड़ों का उस दिन ढेर लगा देते थे वो होली और रंग खेल खेल के कि दादी जी परेशान होती थी। लेकिन होली पर ख़ास तौर पे हमारे घर में पूरन पोली जो बनती थी उसके लिए शहर के जितने भी ये सब बड़े नाम प्रतिष्ठित नाम है वो पूरन पोली का स्वाद चखने ज़रूर आते थे।
बिल्कुल।
उस वक्त का माहौल बालकृष्ण बहुत अलग था, लोगों की विचारधाराएँ अलग थी, राजनीतिक पार्टियों का समर्थन अलग अलग करते थे, लेकिन एक साथ मिलते थे, बैठते थे, हंसते गाते थे।
क्या बात है, बहुत सुंदर। जी।
वही किस्से हमने सुने हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
दादाजी की एक और बड़ी आदत थी कि वो बच्चों को शकर गोली बांटते थे, तो जहाँ भी जाते थे जिस घर में, तो आसपास बच्चे दिखे तो उनकी जेब में, और फिर तो उनकी गाड़ी में, फिएट गाड़ी जो उनकी थी जो बहुत चर्चित, तो वो उस गाड़ी में पीछे शकर गोली के थैले भर के रखते थे और उन थैलियों से टॉफियाँ बांटते चलते थे।
क्या बात क्या बात
गांव में जब वो मनावर में रहने चले गए तो मैं जब भी गर्मी की छुट्टियों में या ठंड में निमाड़ जाता था उनके पास, तो गाड़ी में बिठा लेते थे और खेतों से नंगे पांव दौड़ते हुए बच्चे उनकी गाड़ी का हॉर्न सुन के इसलिए आते थे कि टॉफ़ी मिल जाएगी।
जी। क्या बात है।
तो इस तरह से रंगू पहलवान ने बहुत जिंदा दिल, बहुत खुशनुमा ज़िंदगी जी। और नाम भी उनका रंगनाथ था और रंगपंचमी के दिन उनका जन्मदिन भी है और रंगपंचमी की गेर की शुरुआत एक बहुत छोटे पैमाने पर उनसे हुई।
बिल्कुल बिल्कुल।
मैं ये लेकिन फिर से कहूँगा कि उस विरासत को आगे बढ़ाने में पूरे शहर ने योगदान दिया। बहुत सारे, जैसे बाद में लक्ष्मण सिंह गौड़ जो इतना बड़ा नाम रहे और काल मृत्यु, लेकिन उन्होंने हिंद रक्षक के नाम से जो शुरुआत की, बड़ी शुरुआत थी।
बिल्कुल सही कहा। फाग यात्रा की शुरुआत की।
और उस वक्त तक कुछ दिक्कत मैं देखता आया हूँ, क्योंकि Indore को मैंने भी बहुत करीब से जिया कि गेर का स्वरूप थोड़ा सा बदलने लगा था, थोड़ा खराब हरकतें ज़्यादा होने लगी थी।
बिल्कुल। उसमें पाश्चात्य संस्कृति भी समावेश होने लगा था।
हाँ, थोड़ा सा मुझे लगने लगा कि इसका स्वरूप बिगड़ रहा है और इस तरह से चला तो शायद गेर खत्म होगी, अच्छे लोग जाना पसंद नहीं करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसे में हिंद रक्षक नाम से खुशनुमा बयार आई कि महिलाएं भी जा सकती है, फूलों से खेली जाएगी, खराब रंग नहीं लगाए जाएंगे।
बिल्कुल सही कहा।
मुझे लगता है इस तरह के सुधार समय समय पर नहीं होंगे तो कोई भी परंपरा लंबी नहीं चल सकती।
जीवंत नहीं रह पाएगी।
चौहत्तर साल तक ये परंपरा सिर्फ इसलिए चल पाई है कि इसमें अच्छे लोगों ने अच्छे तरीके से योगदान दिया है।
जी।
मैं चूंकि आज हम इस रंगपंचमी के उत्सव पर बहुत भावुक पलों में बात कर रहे हैं, जब मेरे दादाजी स्वर्गीय रंगनाथ कर्णिक जी के बहाने से ये बात निकली भी है, मैं कहूँगा यहाँ से आगे ले जाने के लिए भी विश्व धरोहर तो हम बन जाएंगे, इसके स्वरूप में बेहतरी लाना पड़ेगी प्रशासन के स्तर पर भी।
जी। जी। जी।
जैसे हम केवल राजवाड़ा तक सीमित रख रहे हैं कि भाई टोरी कॉर्नर से निकली घूम के इमामबाड़े होते, इतने सारे लोग उस क्षेत्र में नहीं आ सकते जो आज का आज दो साल बाद जब निकली तो पाँच से छः लाख लोग टोटल आया होगा वहाँ पर, और एक समय में इतनी ज़्यादा भीड़ हो गई थी कि बस ये Indore के लोगों का अनुशासन है और प्रशासन की मुस्तैदी है कि कुछ नहीं हुआ।
जी। बिल्कुल सही कहा। हम्म।
लेकिन हम कुछ होने का इंतजार करें, इसकी बजाय हम ये समझें कि ये गेर गांधी हॉल तक क्यों नहीं जा सकती।
बिल्कुल सही कहा।
अलग अलग हिस्से में लोग इससे जुड़ेंगे, हर व्यक्ति राजवाड़े में ही जुड़ना चाहेगा तो राजवाड़े में तो इतनी जगह है नहीं, तो लोगों को पता रहेगा कि मुझे राजवाड़े की जरूरत नहीं है, वहाँ बहुत भीड़ हो गई है, मैं यहीं कोठारी मार्केट में रुक जाता हूँ, मैं एमजी रोड के किसी भी श्री कृष्ण टाकीज के वहाँ रुक जाऊंगा, मैं गांधी हॉल पे इंतजार करूंगा, गांधी हॉल के पीछे बड़ा मैदान है, वहाँ भी लोग फैल सकते हैं।
जी। बिल्कुल सही कहा। एंजॉय कर लूँ यहीं, बिल्कुल गेर का हिस्सा बन जाऊँ। बिल्कुल सही कहा।
तो थोड़ा हमको इसको व्यापक क्षेत्र देना पड़ेगा, तो इसका पैमाना भी विस्तृत होगा और जो लोग इतनी ज़्यादा भीड़ हो जाने की वजह से थोड़ा संकोच करते हैं, नहीं आते, वो भी इससे जुड़ेंगे।
जी। जी। क्या साहित्य की कमी है? जिस तरह से आज मान लो सत्तन गुरु जी ने आपके रंगनाथ पहलवान जी का नाम लिया, तो इस बात की जानकारी कहीं ना कहीं मौखिक रूप से लोगों तक थी, चुनिंदा मुट्ठी भर लोगों तक थी। आज ये जानकारी जो है पूरे शहर में, पूरे प्रदेश में, पूरे देश में हो चुकी है। मन में कहीं टीस लगती है कि ऐसे जो शख्सियत है, हमारी जो धरोहर है, हमारे परिवार के जो बड़े बुजुर्ग हैं, वो शुरुआत तो बहुत अच्छी कर देते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ब्रांडिंग नहीं होने के कारण इस तरह की बातें दबी छुपी रह जाती हैं।
बालकृष्ण, टीस तो कोई नहीं है, क्योंकि हमने इस तरह से कभी कोशिश भी नहीं की, और हम लोग हमारे देश में ही ये शायद कमी कि दस्तावेजीकरण को लेकर थोड़े पीछे रहते हैं, डॉक्यूमेंटेशन चीज़ों का नहीं करते।
बिल्कुल। कंजूस है। जी जी।
और हमने किससे ज़रूर सुने, पर हमने भी खुद कभी इस तरीके से नहीं सोचा कि हम उसको उस स्वरूप में लोगों के सामने लाएं।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन यही किस्से सुनकर हम बड़े हुए कि कैसे कोई अभी आज गेर को देखेगा तो उसको लगेगा कि सैकड़ों साल पुरानी परंपरा है, लेकिन केवल चौहत्तर साल पहले किसी को ये शौक रहा कि लोटे से रंग लोगों पर उछाला जाए और फिर मिलके लोग उछालने लगे।
बिल्कुल सही कहा। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो मैं इस पूरे क्षेत्र में उनके आसपास जो लोग थे, मैं कहूँगा उनकी जीवंतता थी, उनकी जिंदा दिली थी कि उन्होंने धरोहर हमें दी।
जी।
तो टीस किसी बात की नहीं है, बल्कि इतने सालों बाद ही सही अगर उस तरीके से याद किया गया है तो बहुत अच्छी बात है।
जी। जी।
मैं फिर से कहूँगा कि यह अब उत्सव किसी एक का नहीं है, ये उत्सव पूरे शहर का है, ये उत्सव पूरे देश का है और इसको विश्व धरोहर बनाने के लिए भी इस शहर को उसी तरीके से प्रयास करना होगा।
बिल्कुल सही कहा आपने। जी। बिल्कुल जयदीप जी, आपने सही कहा है कि किसी भी कार्य को विश्वव्यापी होने में मुझे लगता है साठ सत्तर साल लग जाते, और यही बात जो है विश्व धरोहर पहचान बनाने वाली हमारी इंदौरी गेर जो रंग पंचमी पे रंगनाथ जी द्वारा निकाली गई है, उसकी भी यही कहानी मुझे ऐसा लगता है। क्योंकि आध्यात्मिक दृष्टिकोण से भी यही कहा जाता है किसी भी सिद्ध व्यक्ति, किसी भी संत और किसी भी अच्छे कार्य करने वाले व्यक्ति का जो नाम है, उसका जो प्रादुर्भाव है, उसे भी होने में इतना ही वक्त लगता है। जयदीप जी, आपने Indore में हमसे चर्चा की, समय निकाला, हृदय से चर्चा की, व्यक्तिगत बातें बताई, गेर से जुड़ी बातें बताई, दादा रंगनाथ जी को लेकर बहुत सारी छोटी छोटी बातें बताई, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार बालकृष्ण, बहुत बहुत धन्यवाद इस बातचीत के लिए और बहुत सुखद संयोग है और बहुत अच्छा लगा। मेरे लिए तो व्यक्तिगत रूप से बहुत भावुक पल हैं, क्योंकि जो मेरा आत्मीय लगाव दादाजी से रहा और ये सारे किस्से जिनका जिक्र हुआ है बचपन से ही, इसी तरह के किस्सों को सुनकर हम बड़े हुए हैं।
क्या बात, क्या बात है, बहुत सुंदर, बहुत बहुत धन्यवाद।